मोदी जी प्रधानमंत्री तो बन रहे हैं, तीसरा टर्म शुरू हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन कुछ बातें जो बहुत ध्यान से समझनी होगी, खासकर हिंदुओं को। जस्टिफिकेशन देने की बजाय अपनी गलतियों को समझना होगा और उन गलतियों को दूर करना होगा, अन्यथा भयानक दूरगामी परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। अयोध्या समेत उत्तर प्रदेश में जो हाल भाजपा का हुआ, उसमें कुछ लोग कहते हैं कि बीजेपी ने कैंडिडेट अच्छे नहीं दिए थे। तो ये जो दो कैंडिडेट आपको दिख रहे हैं जो जेल से लड़ रहे थे, जिन पर एनएसए और यूएपीए लगा हुआ है, वो जीत जाते हैं। क्या इससे भी गंदे कैंडिडेट थे बीजेपी के? ये हमारे लोकतंत्र की खूबसूरती है और हमारी जनता जो ऐसे लोगों को जिता देती है जो जेल में बैठे हैं, और जेल में भी किसी चोरी चकारी के आरोप में नहीं बल्कि देश विरोधी गतिविधियों में संलिप्त होने के कारण बैठे हैं, ऐसे लोगों को भी हमारे देश की जनता जिता देती है। और दूसरी तरफ लोग कहते हैं क्योंकि कैंडिडेट अच्छे नहीं थे, प्रत्याशी अच्छे नहीं थे, इसलिए अयोध्या समेत यूपी में बाकी जगहों से बीजेपी हारी। लेकिन सच्चाई यह है कि आज भी हिंदू जातियों में बटे हुए हैं और जाति को महत्ता देते हैं, धर्म को नहीं। इसी वजह से यूपी में बीजेपी का यह हाल हुआ, क्योंकि हिंदू वहां भी जातियों में बटे रहे। आप सोचिए, अधीर रंजन चौधरी जो बंगाल से है, बंगाली है, जो बंगाल में पहले भी सांसद रह चुका है, वो व्यक्ति हार जाता है। क्यों हारता है और किससे हारता है? वो गुजरात से आकर चुनाव लड़े हुए यूसुफ पठान से हारता है। क्यों हारता है ये आप खुद सोचिए, बताने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। और हिंदू अपने आप को सोचें कि वो किस स्तर पर बैठे हैं। स्वामी दीपांकर जी जो सहारनपुर उत्तर प्रदेश से हैं, जो देश भर में घूम घूम कर भिक्षा यात्रा कर रहे हैं और हिंदुओं से कह रहे हैं कि जातिवाद छोड़कर हिंदू बन जाइए, लेकिन हुआ क्या, उनके ही क्षेत्र सहारनपुर में हिंदुओं ने कांग्रेस को जिता दिया। कैंडिडेट था इमरान मसूद। अब और क्या बोलें, जितना मर्जी जस्टिफिकेशन दे लो, अपनी गलतियों को दबा लो, लेकिन ध्यान रखो इस गलती की सजा तो मिलेगी, क्योंकि अब प्रधानमंत्री तो मोदी जी बन रहे हैं, लेकिन वो ताकत नहीं रहेगी, वो पावर नहीं रहेगा और उस प्रकार से शायद काम भी नहीं हो पाएगा। और इसका नुकसान किसको होगा, सोचना हिंदू, शांत मन से और गंभीरता से सोचना, क्योंकि आगे ऐसी गलती बहुत ज़्यादा भारी पड़ सकती। अब एक छोटा सा वीडियो उनके लिए जिन्होंने अयोध्या में बीजेपी से नाराज होकर समाजवादी पार्टी को वोट दिया। ध्यान से देखें और शेयर करना ना भूलें।
अयोध्या में जो बीजेपी आ रही है और उस पर जो लोग बोल रहे हैं कि भाई नहीं, हिंदुओं को कुछ मत बोलो, हिंदुओं की गलती नहीं है इसमें, बीजेपी ने क्या ही कर दिया हिंदुओं के लिए, ब्लेम मत करो हिंदुओं को। अरे किसने किसे वोट दिया भाई तुमने? चलो बीजेपी को वोट नहीं दिया, चलो ठीक है भैया, भाई बढ़िया बात है, बीजेपी सबसे गंदी पार्टी है। किसको वोट दिया तुमने अयोध्या में? सपा को।
चले जाओ उनका गुस्सा सा भर दूँगा। वही सपा है ये जिसने कार सेवकों पे गोली चलाई थी और लाशों को ना बोरों से भर के नदी में फेंक दिया था। बगल में अगर मस्जिद में अजान हो रही है ना तो मंदिर के घंटे यूँ पकड़ लिए थे कि कोई घंटा ना बजा पाए, आवाज़ ना हो जाए। और वही सब मुजफ्फरनगर के दंगे भूल गए क्या? कितनी बातें हैं, कितनी बातें, कैसा इतिहास है? अरे फिर भी अगर तुम उस पार्टी को वोट दे रहे हो, मत दो भाई बीजेपी को वोट, सबसे गंदी पार्टी है। पर किसे वोट दे रहे हो? सपा को? फुप्पा लगा तारा वो। भाई बीजेपी की गलती है। गलती है, ठीक है भाई, पर किसे, उसके बदले किसे वोट दे रहे हो तुम? या तो वोट देने जाते मत, और अगर गए हो तो नोटर दबा देते। सपा को वोट देके बड़े छोड़े हो रहे हो।